हेलो दोस्तों, मैं Poonam Sharma आपका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे channel KARM&CO dot education में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ लिंग वचन के बारे में। आपको याद होगा, इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको सर्वनाम के बारे में बताया था। तो चलिए जानते हैं लिंग वचन क्या है और लिंग का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। लिंग लिंग का शाब्दिक अर्थ है चिन्ह अथवा पहचान, या किसी जाति की या किसी वस्तु की पहचान होना। लिंग शब्द का वह रूप जो स्त्री जाति या पुरुष जाति का बोध कराता है उसे लिंग कहते हैं। जैसे मोर नाच रहा है, चिड़िया पेड़ की डाल पर बैठी है, राम बैठा है, सीता बैठी है। इनसे स्त्री जाति और पुरुष जाति की पहचान हो रही है। लिंग के भेद। लिंग दो प्रकार के होते हैं, पहला है पुल्लिंग और दूसरा है स्त्रीलिंग। आइए जानते हैं पुल्लिंग। जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुरु-, पुल्लिंग कहते हैं। जैसे घोड़ा, बालक, आदमी। स्त्रीलिंग जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे गाय, बालिका, शेरनी आदि। पुल्लिंग की पहचान। जिन शब्दों से अंत में आव, आव, पा, ना आदि आते हैं वह शब्द अधिकतर पुल्लिंग होते हैं। जैसे आ, लोट जमा आ लोटा, लोह जमा आ लोहा, आव, चढ़ जमा आव चढ़ाव, वह जमा आव बहाव, पा, मोटा जमा पा मोटापा, बूढ़ा जमा पा बुढ़ापा। इन सबसे पुल्लिंग जाति की या पुल्लिंग शब्द की पहचान हो रही है। स्त्रीलिंग की पहचान। जिन शब्दों के अंत में ई, आवट, ईया, ता, आई, आहट आदि प्रत्यय लगे होते हैं उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे ता, मित्र जमाता मित्रता, शत्रु जमाता शत्रुता, आवट, थक जमा आवट थकावट, बन जमा आवट बनावट, आई, पढ़ जमा आई पढ़ाई, चढ़ जमा आई चढ़ाई। इन सबसे या इन शब्दों से स्त्रीलिंग की पहचान हो रही है। लिंग परिवर्तन ई प्रत्यय लगाकर, यानी जिन शब्दों में ई लगेगा वह स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान कराएगा। जैसे पुल्लिंग में बेटा, पुत्र, घोड़ा। स्त्रीलिंग में बेटा जमा ई बेटी, पुत्र जमा ई पुत्री, घोड़ा जमा ई घोड़ी। इन सबसे लिंग परिवर्तन का पता चलता है। कुछ शब्द सदा पुल्लिंग स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे शरीर के अंगों में, अन्न के नामों में, पेड़ के नामों में। जैसे मैं बता देती हूँ, शरीर के अंगों में जो पुल्लिंग होते हैं, हाथ, पाँव, नाखून आदि। स्त्रीलिंग में आँख, नाक, जीभ, थोड़ी उंगलियाँ आदि। और जो अन्न के नाम होते हैं उनमें पुल्लिंग में जो आते हैं गेहूँ, चावल, चना, मटर, बाजरा आदि। और जो स्त्रीलिंग में आते हैं मकई, ज्वार आदि। और पेड़ के नामों में पुल्लिंग में जो आते हैं आम, नीम, अशोक, पीपल, बरगद आदि। और जो स्त्रीलिंग में आते हैं लीची, नाशपाती, नारंगी, सूरजमुखी आदि। सदा पुल्लिंग रहने वाले शब्द। कुछ शब्द जो होते हैं वो सदा के लिए पुल्लिंग ही रहते हैं, जैसे देशों के नाम, पर्वतों के नाम, महाद्वीपों के नाम, दिन तथा महीनों के नाम, ग्रहों के नाम, धातुओं के नाम, वृक्षों या अनाजों के नाम। और कुछ शब्द सदा के लिए स्त्रीलिंग रहने वाले शब्द होते हैं, जैसे कि नदियों के नाम, तिथियों के नामों में, नक्षत्रों के नामों में, भाषाओं के नामों में, किराने की दुकान का सामान, इकारांत तत्सम संज्ञाएं जाति, भक्ति, शक्ति, अग्नि, उकारांत तत्सम संज्ञाएं वायु, आयु, ऋषि। तो ये वीडियो हमारी अब यहीं समाप्त होती है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।